तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोग का हमारे YouTube channel KAUSHAL MISHRA VLOG में मैं कौशल, आप इस समय देख रहे हैं KAUSHAL MISHRA VLOG। तो इस समय मेरे साथ मौजूद हैं लोक गायिका sapna Sharma जी, जो कि बड़े अच्छे अच्छे गीत गाती हैं और इनका गीत स्टेज शो भी चलता है। और जैसे कि बदला बीते कुछ समय पहले बदलापुर महोत्सव हुआ था, वहाँ पे भी इनकी इनकी जो गीत है बहुत ही लोग ने सुना और लोग रुक के गाना सुनते थे और इनका गीत सुनते थे। और जो भी लोकल की कलाकार रहती थी इन, इन्हीं की अंडर में रहती थी, मतलब यही स्टेज पे उनको बुलाती थी और वहाँ पे गीत गवाती थी। तो चलिए आज इनसे जानते हैं, इनके बारे में जानते हैं कब से इन्हें गीत गाना पसंद है और आगे क्या-क्या करना है और इनके कौन से गाने सबसे ज़्यादा वायरल हुए हैं। तो आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत-बहुत स्वागत है।
धन्यवाद भैया आपका।
तो सबसे पहले तो आप अपना एकदम शुरू से नाम बताइए, नाम बताइए आप कितनी क्लास, आपकी एजुकेशन क्या है?
मेरा नाम sapna Sharma बदलापुर और एजुकेशन मेरा एमए फाइनल हो चुका है।
अच्छा, आपको ये गीत का शौक़ कब से है, मतलब आप गीत कब से गाना शुरू किए?
बचपन से ही गा रहे हैं।
बचपन से ही। अच्छा, स्टेज शो?
नाइन्थ से।
नाइन्थ से आपने स्टेज शो। अच्छा, आपने जब पहला स्टेज शो किया था आपको कैसा महसूस हुआ?
बहुत अच्छा लगा था, बहुत ज़्यादा भीड़ भी थी उस समय, बहुत अच्छा लग रहा था, सब लोग उत्साहवर्धन भी कर रहे थे।
हाँ।
जी।
अच्छा, आप जब पहला स्टेज शो करने जा रहे थे, वैसे भी जो भी पहला कोई काम जो पहले क-, बार करने जाता है उसको थोड़ा सा एक डर सा नर्वस सा रहता है।
हाँ हाँ, वो तो सबके अंदर होता है।
अच्छा, आप हाँ, तो आप नर्वस थे तो आपको कौन हौसला दिया?
<laughs> मेरे भी अंदर था। हाँ, पिताजी
पिताजी हौसला दिए। क्या बोले?
बोले डरिए नहीं, चलिए मंच पे।
अच्छा, आपका पहला स्टेज शो कहाँ हुआ था?
<laughs> मेरा पहला स्टेज शो तो यहीं काली माँ के मंदिर पे ही हुआ था।
अच्छा, बदलापुर में ही काली माँ के मंदिर पे हुआ था।
जी।
तो कौन सा गाना था?
वहाँ देवी गीत गाए थे हम, निमिया की डार।
अच्छा, निमिया की डाल। तो वहीं से आपका पहला स्टेज शो। अच्छा, जब पहला स्टेज शो था तो बड़ी खुशी की बात हुई होगी।
जी।
तो वही निमिया की डाल वाले एक दो लाइन गाइए।
निमिया की डारी मैया नावेली झूलनवा हो कि झूली झूली ना। निमिया की डारी मैया नावेली झूलनवा हो कि झूली झूली ना, हो कि झूली झूली ना। मैया मोरी गावेली गीतिया हो कि झूली झूली ना। देवी मैया गावेली गीतिया हो कि झूली झूली ना।
अच्छा, बाकी आपने मतलब पहला स्टेज शो किया था, उसके लिए आपको कुछ पे भी किया गया था?
नहीं।
अमाउंट कुछ मिला था, धनराशि?
सबसे बड़ा सम्मान मिला वही बहुत बड़ा है।
अच्छा, आप मतलब पहला स्टेज शो था, आपको सम्मान मिला, आप बहुत खुशी होंगे।
जी।
मम्मी पापा का क्या रिएक्शन था?
सब लोग खुश थे।
सब लोग खुश थे।
हम्म।
अच्छा, आप नाइन्थ में थी, पहला स्टेज शो भी की और अपने शायद तक स्कूल की पहली ऐसी लड़की रही होंगी जो स्टेज शो की होंगी।
हम्म।
तो टीचर और प्रिंसिपल और बच, बाकी बच्चों का आपके ऊपर क्या रिएक्शन था?
सभी लोग हमारे जितने भी टीचर थे सब लोग का सपोर्ट रहता था पहले से ही तभी आगे और बढ़े हैं। जी।
अच्छा, अभी इसके पहले आपने बदलापुर में जो महोत्सव हुआ था, आपके ऊपर भा, बहुत भारी जिम्मेदारियां भी थी, कैसे आप उनको जिम्मेदारियां को संभालती थी?
हम्म हम्म। अब ज़िम्मेदारी तो सबके ऊपर थी सब लोग अपना अपना देख रहे थे उसी में सब कलाकार जितने भी लोग आ रहे थे सबका मंच पे पहुंचाना सबको देखना सब कुछ था।
एक ज़िम्मेदारी अलग, मतलब कलाकारों की ज़िम्मेदारी लेना एक बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि वो कलाकार रहते हैं, उनको सब जानते भी हैं, अगर जैसे पब्लिक भी जानती है और उनके पास जाके फ़ोटो वोटो खिंचाना चाहती होती, वो सब जिम्मेदारियाँ कैसे?
वो सब ज़िम्मेदारी तो प्रशासन का था।
अच्छा, प्रशासन आपकी पूरी सहायता करता था, ऐसा कोई मतलब दिक्कत नहीं होने दी जिससे आपको तकलीफ़ हो।
हाँ हाँ बिल्कुल। नहीं नहीं। हम्म।
अच्छा, आप बदलापुर महोत्सव में जब जा रहे थे, पहले गीत वहाँ पे भी आपने गाया था, वहाँ पे आपने गीत गा के जब आए थे तो आपको गांव वाले कुछ नहीं बोल रहे थे जाने से पहले या गीत गाने के आए, गीत गा के आए थे?
नहीं सब सब लोग मतलब गाना सुनने के लिए तो वहाँ पे सब लोग गए थे गाँव के सब लोग जितने भी लोग थे पिताजी सब लोग भी गए थे।
अच्छा, मैं जैसे कि सुना था कि आप जब बदलापुर महोत्सव में आपको श्री रमेश चंद्र मिश्रा जो कि बदलापुर के विधायक हैं, वो बुला रहे थे, तो कुछ लोग ने बोला था इन्हें मत बुलाइए, सपाई हैं। हाँ, सपा का ज़्यादा प्रचार कर, ऐसा कुछ भी हुआ था?
बिल्कुल हाँ। हाँ हाँ। अब वो बातें पुरानी हैं सब।
वो बातें पुरानी हैं।
जी।
पर मुझे ऐसा लगता है कलाकारों में क्या सपा और क्या भाजपा देखना हो तो अपना मंच।
नहीं लोग लोग देखते हैं राजनीति से अभी इस समय तो हमको लोग जोड़ जोड़ते हैं कि बीजेपी से हैं बीजेपी वाली।
अच्छा। अच्छा,
हाँ बिल्कुल है हमें कोई दिक्कत नहीं हम राम के भक्त हैं।
हाँ देखिए, पार्टी तो पार्टी होती है, लेकिन राम भक्त तो अपने भक्त होते हैं।
जहाँ हाँ।
अच्छा, जैसे राम भक्त बाईस तारीख को उद्घाटन है अयोध्या में, राम जी का अपने 500 साल बाद अपने घर वापस आ रहे हैं, तो आप अयोध्या कब जा रही हैं?
हम्म, हम्म। अयोध्या हम जाएँगे सब मामला शांत हो जाए सब लोग जाएँ पहले दर्शन कर लें पूरा सब इसके बाद हम लोग जाएँगे।
अच्छा। और देखा जाए तो वही कर्तव्य भी है कि यूपी वाले बाद में भी जाएंगे, चले जाएंगे, लेकिन जो बाहर से आ रहे हैं उनको पहले दर्शन करने का मौका दिया।
हाँ। पहले राम जी आ जाएँ इसके बाद सब लोग जाएँगे।
अच्छा, आप राम जी राम जी के लिए कोई गीत लिखी हैं?
अभी आने वाला है।
अभी कब तक आ जाएगा?
तीन चार दिन में आ जाएगा।
अच्छा, एक दो लाइन सुना देंगे?
नहीं वायरल हो जाएगा।
वायरल हो जाए। अच्छा, कोई पुराना गीत है राम जी का?
हाँ हाँ गा दे।
सुना दीजिए।
सजा दो घर को गुलशन सा सजा दो घर को गुलशन सा मेरे प्रभु राम आए हैं।
बहुत बढ़िया। अच्छा मैंने सुना आप स्टूडियो भी खोल रहे हैं अपने घर के ऊपर ही।
हाँ बिल्कुल। हाँ हाँ।
तो क्या मम्मी पापा बोल रहे थे कि अपने घर पे रह के काम करो?
नहीं सबका सपोर्ट है तभी खुला है।
अच्छा स्टूडियो में सबसे ज़्यादा पैसा कौन दिया है?
हम भाई बहन सभी लोग मिलके।
भाई बहन सबसे मिलके मतलब भैया आपको पूरा सपोर्ट करते हैं।
हाँ हाँ।
रक्षाबंधन का गिफ्ट अभी तो नहीं दे दिए?
हो सकता है।
हो सकता है रक्षाबंधन का गिफ्ट अभी मिल गया हो।
हाँ।
बाकी आपके स्टूडियो तब पर भी कब तक कंप्लीट हो जाएगा?
कंप्लीट हो गया है अब का हाँ हाँ काम।
पूरा हो गया, बस ओपनिंग बाकी है।
हम्म।
चलिए ओपनिंग भी कर लीजिएगा।
हाँ।
आप कितने चैनल आप चलाती हैं?
कम से कम चार पाँच चैनल है।
इतना सब कैसे मैनेज कर लेते हो आप?
भाई साहब हैं मैनेज करते हैं।
भाई साहब मैनेज। अच्छा आप बताइए पढ़ाई के साथ साथ और पोस्ट ग्रेजुएशन पढ़ाई जो कि बहुत छोटी मोटी पढ़ाई तो है नहीं क्योंकि पोस्ट ग्रेजुएशन में आपको और भी ज़्यादा लोड मिलता होगा, आपको पढ़ाई का भी प्रेशर रहता होगा, इधर संगीत का भी प्रेशर रहता होगा, कैसे आप मतलब संभल जाता है?
पढ़ाई तो मेरा कंप्लीट हो गया अब केवल संगीत संगीत लाइन में ही है।
अच्छा। नहीं जैसे आप बोल रहे हैं मैं नाइन्थ क्लास से ही करती हूँ तो आप कैसे टाइम को कैसे मैनेज करते थे?
हम्म। हाँ दोनों मैनेज करते थे रात में जागरण होता था।
अच्छा।
जागरण होता था कार्यक्रम करके आते थे फिर विद्यालय दोनों मैनेज करते थे।
अच्छा आप आपकी जैसी और भी मेरी बहनें होंगी जो कि संगीत में आगे बढ़ना चाह रही होंगी उनके लिए आप क्या कहेंगे?
संगीत में आगे बढ़ें खूब नाम करें मेहनत करें आगे जाएँ और क्या।
अच्छा यूट्यूब से आपका भी पेमेंट आया है?
हाँ आया है।
कितना आया था?
बता नहीं सकती इसको।
अच्छा बता नहीं सकते मतलब एक आंकड़ा होगा ना। आप बता दीजिए अच्छा पेमेंट नहीं बता सकते हैं कोई मोबाइल का नाम बता दीजिए कि आप उस मोबाइल को ले लेंगे।
हाँ। मोबाइल। <laughs>
या तो कोई आइडिया बता दीजिए तब पर भी कितना दो सौ डॉलर।
हाँ।
इतना आ गया समझ लीजिए दो सौ डॉलर आ गया था स्टूडियो खोल रहा है। और अच्छा स्टूडियो में जो लोग गाना गाने आएँगे और जो गाना गाने आएँगे एल्बम बनवाने आएँगे कितना चार्ज करेंगे आप?
चार्ज नहीं मतलब अब भाई साहब जानो वो तो पूरा सिस्टम वही देख रहे हैं वही करेंगे।
अच्छा। अच्छा वही सब करेंगे।
हाँ।
बाकी आपके
बाकी जो भी मतलब जो उस लायक नहीं रहेगा हम मदद करेंगे उसका सपोर्ट।
अच्छा जो उस लायक नहीं रहेगा आप मदद करेंगे।
हम्म।
और बाकी अब आगे क्या है?
आगे सब ये संगीत लाइन में ही रहना है।
संगीत में। अच्छा आप बाईस तारीख आप बोल रहे हैं अभी गाना नहीं गाओगे वायरल हो जाएगा। वायरल तो आपका गाना वैसे भी होना है।
हाँ।
हाँ आपका गाना तो गीत जो है वायरल तो होता ही है उसमें वो रोकने वाली क्या बात है।
हम्म।
अच्छा आप इस अभी कोई न, मतलब राम भक्त के बाद राम अयोध्या के बाद कोई और कौन सा गाना आने वाला है?
अभी इसके बाद तो पारंपरिक गीत भी आएँगे।
अच्छा शादी विवाह गीत भी आता रहता है।
हाँ हाँ।
इसके पहले एक दो शादी विवाह गीत कौन सा आया था?
अभी
नवंबर चल रहा था शादी तो बहुत हो, हो रही होंगी।
नहीं नहीं अभी उस समय वो गीत नहीं आया था शादी का।
उस समय गीत नहीं आया था। तो अभी और आगे का?
अभी केवल हम लोग खाली नहीं पाते स्टेज शो से ही।
आज स्टेज शो अच्छा स्टेज शो का आप कितना एक दिन का चार्ज करते हैं मतलब एक स्टेज शो का?
अब यहाँ लोकल में तो कम से कम बीस पच्चीस हज़ार।
और बाहर?
बाहर तो और जितने हाँ।
पचास के पार?
पचास हज़ार के पार मतलब बाहर हो जाता है एक स्टेज शो का। अच्छा, स्टेज शो में आपके साथ कौन कौन जाता है? कौन कौन सबसे ज़्यादा मदद करता है?
हमारे भाई लोग हैं, सब लोग साथ में रहते हैं। हमारे छोटे भाई इलू शर्मा हैं, नीरज मिश्रा हैं, नितिन मिश्रा हैं, शिवम है, सभी लोग हैं, जितने लोग।
अच्छा, स्टेज शो में मुझे कन्फ्यूज़न रहती है कि जो आर्टिस्ट आती हैं वो अपना म्यूजिशियन लेके आते हैं कि वहीं पे रहते हैं?
नहीं, हम लोग तो पर्सनल अपना पूरा सेटअप लेके जाते हैं।
पूरा सेटअप आपका ही रहता है, बस उनको वहाँ पे स्टेज बनाने का रहता है।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा, आपको यहाँ के विधायक जी से कैसा मतलब मिलता है कुछ?
बहुत हाँ बहुत अच्छे हैं, सबकी मदद करते हैं, अच्छा काम भी हो रहा है, सब लोग देख ही रहे हैं, सब लोग जान रहे हैं।
सपोर्ट करते हैं आपको विधायक जी?
हाँ।
और चलिए, आप बदलापुर महोत्सव में भी आपने उनका इतना योगदान किया था तो आप सपोर्ट करते होंगे तभी आप उतना योगदान किए। और बाकी काम कैसा कर रहे हैं?
काम बहुत अच्छा कर रहे हैं, आप लोग भी देख रहे हैं।
हम लोग देख ही रहे हैं। तो चलिए, आप लोग ने जैसा देखा कि वीडियो आप लोग को कैसा लगा, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब इनसे फिर मिलेंगे जब इनकी स्टूडियो की ओपनिंग हो जाएगी।
धन्यवाद।